Hello friends, welcome to my smart classes. इस वीडियो में जो है हम लोग जो पढ़ने जा रहे हैं अधिगम एवं अभिप्रेरणा। सबसे पहले अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और साथ ही साथ जो है घंटे का बटन जरूर दबाइए, जिससे कि सारे वीडियो के नोटिफिकेशन जो है आप तक आसानी से पहुंच सके। तो ये Child psychology के अंतर्गत जो है ये दूसरा चैप्टर है, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे अधिगम एवं प्रेरणा के बारे में। तो आगे बढ़ते हैं कि अधिगम, अधिगम का मतलब होता है लर्निंग, जिसको कि हम लोग साधारण भाषा में सीखना कहते हैं। तो हम लोग इस पाठ में ये पढ़ेंगे कि अधिगम किस प्रकार से होता है, अधिगम के सिद्धांत क्या है, इन सभी चीज़ों पे जो है इस चैप्टर्स में चर्चा करेंगे। इससे एक पू-, पहले जो है एक पूरा चैप्टर जो बाल विकास से संबंधित है उसको पूरा कंप्लीट करा दिया गया है, उसको जरूर देखिएगा। तो आइए हम लोग पढ़ते हैं कि अधिगम के बारे में। तो अधिगम की भूमिका क्या है, ये जो रोल ऑफ लर्निंग जो है वो क्या है। तो सीखना जो है एक निरंतर चलने वाली सार्वभौमिक प्रक्रिया है, यानी कि जो लर्निंग का जो प्रोसेस है वो प्रोसेस ऐसा प्रोसेस है जो कि हमेशा चलता रहेगा, वो कभी नहीं रुकता है। चाहे आप किसी भी अवस्था में हो, वो निरंतर चलने वाला जो है एक प्रक्रिया है और सार्वभौमिक। ऐसा नहीं है कि किसी एक जगह में जो होता है सीखा जा सकता है, दूसरे जगह में नहीं सीखा जा सकता है, ऐसा नहीं है। ये एक चिरंतन सत्य कथन है कि सीखना एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। मनोवैज्ञानिक भाषा में सीखना को ही अधिगम कहा जाता है। जिसको हम लोग सीखना कहते हैं उसको जो है साइकोलॉजी में जो है अधिगम कहा जाता है। अधिगम से अभिप्राय अनुभवों के द्वारा व्यवहार में परिवर्तन लाने की प्रक्रिया से है। यानी कि हम लोग अगर सीखना कहेंगे तो सीखना किसको कहेंगे? सीखना उसे कहेंगे कि जब हम लोग पुराने अनुभवों से कुछ सीखते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पर जब हम लोग पहली बार किसी गर्म चीज़ को छूते हैं तो जब हमें उसे मतलब जलन का या फिर गर्मी का एहसास होता है तो उसे हम दोबारा नहीं छूते हैं, या फिर छूने भी जाते हैं तो सावधानी से छूते हैं। तो इससे क्या हुआ कि जो हमारा अनुभव उससे जो हासिल किए हैं कि किसी गर्म चीज़ को छूने से पहले जो है उसमें सावधानी बरतना चाहिए या फिर उसे नहीं छूना चाहिए, ये एक ही है। तो हमने जो पुराने अनुभवों से सीखा उसी को अधिगम कहेंगे। यानी कि हमारे व्यवहार में कुछ परिवर्तन आएगा, यानी कि उससे हम लोग दूरी बनाएंगे या फिर सावधानी बरतेंगे, जो व्यवहार में परिवर्तन लाए। स्वाभाविक व्यवहार में होने वाले प्रगतिशील परिवर्तन या परिमार्जन को ही अधिगम या सीखना कहते हैं। यानी कि जो हमारा नेचुरल बिहेवियर है, उस बिहेवियर में जो है प्रगतिशील परिवर्तन या परिमार्जन, यानी कि किसी न किसी तरह का जो है, जो हर चीज़ को छूने का अगर हमारा व्यवहार है तो हमको जैसे ही पता चल जाए कि आग को छूने से गर्मी, तो उसमें व्यवहार में जो है हमारा परिवर्तन आ जाएगा। तो वही चीज़ कह रहा है कि जो हमारा नेचुरल स्वाभाविक जो व्यवहार है उसमें जो परिवर्तन होगा उसी को हम लोग अधिगम कहेंगे। जैसे उदाहरण के तौर पर वही आग वाला एग्जाम्पल है, एक छोटा बच्चा जो है आग को देखकर छू लेता है और उसे गर्मी एवं जलन का अनुभव होता है, लेकिन दोबारा जब उसे छूने का करता है तब उसको पता चल जाता है कि इसको नहीं छूना है, क्योंकि इसी से जो है गर्मी और जलन जलन जो है अनुभव होगा और अनुभव के आधार पर जो है वो दूसरी बार नहीं छूता है। इससे जो है उसके व्यवहार में परिवर्तन होता है। तो ये सब जो है अधिगम या फिर लर्निंग से संबंधित बातें हैं जो अपने दिमाग में जो है रखिए इस चैप्टर को पढ़ते समय। अब जानते हैं कि अधिगम से संबंधित कुछ प्रमुख परिभाषाएँ जो है कुछ मनोवैज्ञानिकों के द्वारा दिया गया है, उसको हम लोग जान लेते हैं, जो कि परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो वुडवर्थ ने कहा था कि नवीन ज्ञान तथा नवीन प्रतिक्रियाओं का परिवर्तन करने की प्रक्रिया अधिगम है। ये वुडवर्थ ने कहा था। स्किनर ने कहा था कि सीखना व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य प्रक्रिया है। गिलफोर्ड ने कहा था कि व्यवहार के कारण व्यवहार में आया कोई भी परिवर्तन अधिगम है। क्रो एंड क्रो ने कहा था कि आदत ज्ञान एवं अभिवृत्तियों का अर्जन ही अधिगम है। और इसमें जितना भी आपको जो ये डिफिनेशन बताया जा रहा है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है और जब हम लोग प्रश्न करेंगे तो देखिएगा इससे संबंधित प्रश्न जरूर आते हैं, इसलिए कथनों को भी जो है आप एक से दो बार पढ़ के इसको अच्छी तरह से याद कर लीजिए। कम से कम तीन चार तो आपको जो है इस तरह का डिफिनेशंस हमेशा याद होने चाहिए। अब अधिगम सीखने की विशेषताएं क्या है, अगर जो हम लोग अधिगम या सीखने की जो है क्या विशेषता है, इससे क्या होता है, ये हम लोग पढ़ेंगे इसमें। तो अधिगम जो है अभिवृद्धि एवं विकास है। अधिगम किसको कहेंगे? ये अभिवृद्धि भी है और विकास भी है, यानी कि ग्रोथ भी है और डेवलपमेंट भी है। अधिगम जो है समायोजन भी है, यानी कि एक व्यवहार से दूसरे व्यवहार में जब हम लोग जाते हैं तो क्या होता है, उसमें एक समायोजन होता है। जो हमारा पुराना अनुभव होगा उस अनुभव के आधार पर एक नए अनुभव को सीखने के लिए जो है अपने आप को उसमें समायोजित करते हैं। अधिगम जो है क्रियाशील है, यानी कि ये जो है हमेशा एक्टिव रहता है, यानी कि आप कुछ न कुछ सीखते रहते हैं। अधिगम जो है स्व उद्देश्य है, अधिगम का जो है हमेशा एक कुछ ना कुछ उद्देश्य भी होता है, यानी कि आप कुछ चीज़ को सीख रहे हैं तो उसका कुछ उद्देश्य होता है। ये तो स्वाभाविक सी चीज़ है। आप अगर किसी चीज़ को मान लीजिए कोई प्रयोग ही कर रहे हैं तो उस प्रयोग को करने के लिए जो उससे कुछ सीखिएगा, उससे के पीछे एक उद्देश्य है कि ये प्रयोग क्यों किया जा रहा है, तो उसका एक जो है उद्देश्य भी होता है। अनुभव का संगठन एवं वातावरण की उपज है। अधिगम जो है ये विभिन्न अनुभवों का संगठन व वातावरण के द्वारा जो है इसका एक उपज भी है। अधिगम खोज एवं परिवर्तन है। लर्निंग के लिए ही जो है लोग खोज एवं उसमें जो खोजने के बाद जो परिवर्तन होता है उसको भी जो है हम लोग अधिगम ही कहेंगे। आचरण को प्रभावित करता है। हमारा जो बिहेवियर होता है उसमें भी बहुत सारा परिवर्तन होता है जो कि अनुभवों से प्राप्त किया जाता है। अधिगम व्यक्ति के आचरण को भी प्रभावित करता है। इन सभी चीज़ों को देखिए, सीखिएगा किसी चीज़ को तो उसके ई में आप में जो है बहुत सारा परिवर्तन होगा। सिर्फ बालक में ही नहीं, एक मतलब शिक्षक है तो वो भी कुछ सीख रहा है तो उसके भी आचरण में कुछ ना कुछ प्रभाव पड़ता है उसका। अधिगम जो है विवेकपूर्ण है, सृजनशील है एवं सार्वभौमिक है। कहने का मतलब है कि आप जब अधिगम यानी कि लर्निंग करते हैं तो वो विवेकपूर्ण होता है, एक समझदारी वाली चीज़ होती है उसमें, एक क्रिएटिविटी उसमें होती है और वो सार्वभौमिक होता है। तो ये सब जो है अधिगम की जो है विशेषताएं हैं। तो ये सब याद रखिएगा कि इसमें अधिगम होता है किसी बालक में पूछ दिया जाए तो क्या होता है, तो इसमें से किसी भी विशेषता को आपको दे सकता है। खास करके इसमें जो विशेषताएं अक्सर दिया जाता है वो है अभिवृद्धि एवं विकास। इसके बाद है अधिगम स्व उद्देश्य होता है, अधिगम खोज एवं परिवर्तन होता है। ये सब बहुत ही महत्वपूर्ण है। अधिगम विवेकपूर्ण एवं सृजनशील एवं सार्वभौमिक है। ये सब चीज़ को जरूर याद रखिएगा। तो ये सब जो है अधिगम की विशेषताएं हैं। अब जो है अधिगम या सीखने के कौन-कौन से प्रकार हैं, यानी कि टाइप्स ऑफ लर्निंग। ये जो है दो प्रकार के हैं, एक है गत्यात्मक और एक है संज्ञानवादी। ये दो प्रकार हैं सीखने के। तो गत्यात्मक अधिगम जो है, जब भी व्यक्ति शारीरिक रूप से गतिशील या कर्मेंद्रियों के द्वारा अधिगम करता है, यानी कि गत्यात्मक अधिगम जो होगा वो कब होगा, जब वो शारीरिक रूप से किसी एक्टिविटी को करेगा या फिर अपने जो इंद्रियां हैं उसके सेंस ऑर्गन्स जिसको कह रहे हैं उसके द्वारा कुछ सीखता है, तो उसको हम लोग जो है गत्यात्मक अधिगम कहेंगे। इसका अन्य नाम क्या है ये भी याद रखिए, पेशीय अधिगम, कामेंद्रिय अधिगम, क्रियात्मक अधिगम, गामक अधिगम, मर्त अधिगम एवं यांत्रिक अधिगम। यहाँ पर जो है मूर्त अधिगम होगा, इसको थोड़ा सा याद रखिए, यहाँ गलती से लिखा गया है मर्त, लेकिन मूर्त होगा इस जगह पर। तो इस, इसका जो अलग-अलग नाम है ये सब भी एक दो बार पढ़िए, इससे कुछ कुछ तो ऐसे ही पता चल जाएगा कि जैसे क्रियात्मक अधिगम जो होगा, जो क्रिया करेगा, गामक, इसका भी अर्थ तो ये होता है जो अपने इंद्रियों से करेगा, ये सब तो ऐसे ही हो गया। और शारीरिक रूप से अगर करता है तो शारीरिक रूप से करने का अर्थ ही हो गया कि उसका जो है मांसपेशियां भी जो इसमें भाग लेंगी, यानी कि एक मशीन की जैसा यांत्रिक अधिगम, इसीलिए इसको कहा जाता है। इस अधिगम की प्रक्रिया शरीर से मस्तिष्क की तरफ चलती है। ये याद रखिए कि गत्यात्मक जो अधिगम होगा वो प्रक्रिया जो है शरीर से मस्तिष्क की ओर चलेगा, यानी कि अगर हमारा त्वचा किसी चीज़ को ठंडे और गर्म का जो एहसास करेगा वो कहाँ से, शरीर से दिमाग को वो मैसेज जाएगा। कहीं पे चोट लगता है, दर्द होने का एहसास होता है, तो ये भी एक ही है, यानी किसी क्रियाशीलता के कारण जो ये होता है, शारीरिक एक्टिविटी के कारण जो मस्तिष्क तक जो मैसेज चला जाएगा, ठीक ना, इस अधिगम को कहेंगे। जैसे साइकिल चलाना, क्रिकेट खेलना, ये क्या है, सब कुछ शारीरिक रूप से होता है। इसके बाद है संज्ञानवादी अधिगम। संज्ञानवादी अधिगम उसको कहेंगे वो अधिगम जो व्यक्ति को ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से मस्तिष्क में हुआ हो तथा किसी भी समस्या को हल करते हुए सीखा जाए तो यह अधिगम समस्या समाधान अधिगम कहलाता है। यानी कि संज्ञानवादी, यानी कि इसमें ज्ञान शब्द ऐसे ही आ गया, ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से जो सीखा जाए और मस्तिष्क में जो मैसेज पहुंचता है उसको कहेंगे। या फिर किसी भी समस्या को हल करते हुए, यानी कि अगर हम लोग उदाहरण के तौर पर ले रहे हैं कि किसी मैथ को प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे हैं, लेकिन क्या हो रहा है कि उसका सही आंसर नहीं आ पा रहा, लेकिन हम लोग उसको बार-बार अलग-अलग तरीके से करते हैं, तो क्या हुआ, एक समस्या को हल करते हुए चल रहे हैं और हल करते हुए हम लोग बहुत सारा स्टेप्स को कर रहे हैं, तो उससे भी हम लोग सीखते हैं। तो इसी को जो कह रहा है कि किसी समस्या को जब हम लोग हल करते हैं तो उसके जो है अलग-अलग चरणों में कुछ ना कुछ हम लोग जो है सीखते जाते हैं, यानी कि एक समस्या है उसका समाधान हम लोग ढूंढते हैं, तो इसीलिए इसको जो है समस्या समाधान अधिगम भी कहा जाता है। इसका अन्य नाम क्या है कि मानसिक अधिगम, यानी कि दिमाग के द्वारा जो ज़्यादा से ज़्यादा सीखा जाता है, ज्ञानेंद्रिय अधिगम, समस्या समाधान अधिगम, इसके कुछ अन्य नाम है। जैसे उदाहरण के तौर पर निबंध लिखना, गणित की समस्याओं को हल करना, चिंतन करना, योजना बनाना, भाषण देना, ये सभी सब जो है संज्ञानात्मक अधिगम है।
शिक्षा मनोवैज्ञानिकों ने सीखने के अनेक प्रकारों का वर्णन किया है। मतलब बहुत सारे जो एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट हैं उसने जो है लर्निंग को लेके बहुत सारा वर्णन किया है। इसमें से एक बहुत महत्वपूर्ण है कि आर एम गैने नामक मनोवैज्ञानिक ने जो है अधिगम की प्रकृति को समझने के लिए गैने ने अपनी पुस्तक द कंडीशनल ऑफ लर्निंग के अधिगम के आठ प्रकार जो है इन्होंने बताया था। ये याद रखिएगा कि गैने ने जो है आठ प्रकार के अधिगम को जो है बताया था। गैने ने अधिगमों को आठ वर्गों में वर्गीकृत करते हुए उन्हें एक सोपानकी के रूप में प्रस्तुत किया था। यानी कि जो इन्होंने आठ वर्गों में जो वर्गीकृत किया था वो जो बताया गया उसको जो है एक सोपानकी के रूप में इन्होंने बताया था। ये कौन कौन से थे? संकेत अधिगम। पहला है कि संकेत अधिगम, यानी कि जब हम लोग किसी को इशारे से बताते हैं तो संकेत अधिगम के जो प्रतिपादक हैं वो है टॉलमैन। अधिगम वस्तुतः पावलोव के क्लासिकल अनुबंधन के रूप में होता है। संकेत अधिगम को क्लासिकल अनुबंध भी कहा जाता है। ये पावलोव का जो सिद्धांत है इसको हम लोग आगे पढ़ेंगे, जो अधिगम के विभिन्न सिद्धांत होंगे उसमें। तो ये याद रखना है कि संकेत अधिगम को जो है क्लासिकल अनुबंध भी कहा जाता है। इसमें प्राकृतिक उद्दीपक की अनुक्रिया के साथ कोई अन्य उद्दीपक अनुकूलित हो जाता है तथा उसे अनुकूलित उद्दीपक के प्रस्तुत करने पर प्राणी एक संकेत के प्रति प्रतिक्रिया करना सीखता है। यहाँ उद्दीपक एक नया शब्द आ रहा है जिसका इंग्लिश होता है स्टिमुलेटिंग, यानी किसी न किसी तरह से जो है उस मतलब उद्दीप मतलब स्टिमुलेट करना। यानी कह रहा है कि अगर आप जो है एक उदाहरण के तौर पर बता रहे हैं कि आप किसी से बातचीत कर रहे हैं, इन बातचीत करते समय क्या हुआ कि कुछ ऐसा बात हो गया जिसमें दोनों में जो है बहसबाजी हो गई। अब बहसबाजी होते होते इतना बढ़ गया कि वो झगड़े में तब्दील हो गया। तो क्या हुआ, वो एक स्टिमुलेटिंग सिचुएशन ऐसा क्रिएट हो गया, उद्दीपक आ गया, जिसके कारण क्या हुआ, वो अनुकूलित हो गया, एक समस्या खड़ा हुआ, वो अनुकूलित अवस्था को तैयार कर दिया, उसके बाद वो जो है एक झगड़े में परिवर्तित हो गया। तो वही चीज़ कह रहा है कि उद्दीपक की अनुक्रिया के साथ एक बातचीत चल ही रहा था, एक समस्या आया और समस्या के साथ में एक अन्य उद्दीपक आया, यानी कोई स्टिमुलेटिंग वर्ड आ गया वो बातचीत के दौरान में, जिससे कि वो झगड़े में तब्दील हो गया।
इस प्रकार के अधिगम में यांत्रिक ढंग से आदतों का निर्माण किया जाता है। इसमें क्या होता है कि इसमें जो कुछ भी सीखा जाता है वो एक मतलब मशीन के जैसा जो है आदतों का निर्माण होता है। इसके बाद है उद्दीपक अनुक्रिया अधिगम। ये उद्दीपक अनुक्रिया अधिगम क्या है? इस अधिगम को एस आर अधिगम या संबंध का सिद्धांत भी कहा जाता है। एस आर का मतलब है स्टिमुलेटिंग और रिस्पॉन्स, जो जानेंगे हम लोग इसके बारे में। इसी को जो है एस आर अधिगम या संबंध का अधिगम भी कहते हैं। इस सिद्धांत जो है थॉर्नडाइक के प्रयास एवं भूल के सिद्धांत पर आधारित है, यानी कि ट्रायल एंड एरर मेथड जिसको कहा जाता है। कुछ गलती हुआ उसमें सुधार किया गया, फिर कुछ गलती हुआ फिर सुधार किया किया गया और अंत में सफलता हासिल होती है। तो वही कह रहा है कि प्रयास एवं भूल के सिद्धांत पर जो है ये आधारित है। इस अधिगम में उद्दीपक अनुक्रिया के बीच बंधन दृढ़ हो जाने पर प्राणी किसी उद्दीपक को प्रस्तुत करने पर अनुबंधित अनुक्रिया देना सीख लेता है। ये थॉर्नडाइक का एक बहुत ही मतलब अच्छा एक प्रयोग है, जिसको पढ़ेंगे जब आज थॉर्नडाइक के सिद्धांत के बारे में, तब हम लोग इसमें जो है विशेष रूप से चर्चा करेंगे। तो उसमें यही कह रहा है कि बार बार किसी प्रयास को करने से जो है जो है मतलब अलग अलग जो हल निकलते जाता है और अंत में ऐसा होता है कि बहुत ही तेज़ी से उसका हल किया जा सकता है। यही चीज़ कह रहा है कि उद्दीपक एवं अनुक्रिया के बीच में बंधन बन जाता है, यानी कि आप एक बार गलती किए, फिर दोबारा जब उसको कर रहे हैं तो उस गलती को नहीं कर रहे हैं, फिर आगे बढ़ रहे हैं, फिर कुछ गलती कर रहे हैं। इस बार बार उस स्टेप्स को करते करते जो है एक बार आप सही स्टेप्स कीजिएगा और अंत में क्या होगा कि जब भी वो प्रश्न आएगा तो उसको तुरंत बना दीजिएगा। इसके माध्यम से छोटे बच्चों को शब्द उच्चारण करना सिखाया जाता है। मतलब आप किसी बच्चे को कोई शब्द कहने के लिए कहिए, वो एक बार गलती करेगा, फिर उससे बोलिए, कुछ सुधार होगा, फिर बोलवाइए, फिर वो लास्ट में क्या होगा कि वो सही शब्द बोलना सीख जाएगा। इसके बाद है तीसरा कि श्रृंखला अधिगम। इस अधिगम को कर्मिक अधिगम भी कहते हैं। ऐसे ही पता चल रहा है कि सीरीज के बारे में बात होगा, यानी कि एक चरण के बाद दूसरे चरण चलता जाता है इस अधिगम में। इस अधिगम से जो है अधिगम सामग्री क्रमबद्ध रूप में व्यवस्थित होती रहती है तथा प्राणी एक दूसरे एक एक करके क्रम से अधिगम सामग्री को सीखता जाता है। यानी कि इसमें जो सीखने का प्रक्रिया होगा वो एक सीरीज के रूप में यानी कि श्रृंखला के रूप में होगा। इसके बाद है शाब्दिक अधिगम।
शाब्दिक अधिगम यानी कि शब्दों से है। व्यक्तियों द्वारा बोले जाने वाले शब्द तथा वार्तालाप वस्तुतः शाब्दिक अधिगम का ही परिणाम है। यानी कि जो शब्द लोगों से हम लोग जो बातचीत करते हैं, उससे भी जो है हम लोग कुछ ना कुछ सीखते हैं। तो वही चीज़ कह रहा है कि शब्दों के द्वारा जो कुछ भी हम लोग लर्निंग करेंगे, जो कुछ भी अधिगम होगा, उसको शाब्दिक अधिगम कहेंगे। पाठ्य वस्तु का रटन स्मरण भी इस प्रकार का अधिगम है। यानी कि जो रटंतु विद्या है, वो जो है इसी के अंतर्गत आता है। और ये ज़्यादातर जो है भाषा शिक्षण के मामले में जो है बहुत ही उपयोगी है। कैसे कि भाषा शिक्षण में जैसे इंग्लिश अगर हम लोग पढ़ रहे हैं तो इसके लिए आपको वर्ड पावर चाहिए, तो वर्ड पावर के लिए आपको कुछ शब्दों को याद करना ही होगा। तो वही चीज़ कह रहा है कि शाब्दिक अधिगम जो है, ये जो है जो लोगों के द्वारा बोला गया शब्द या फिर वार्तालाप के द्वारा इससे संबंधित है, और ये जो है रट के जो याद किया जाता है उससे संबंधित है। तो ये है पहला चैप्टर, पहला पाठ है लर्निंग से संबंधित, और Child psychology का दूसरा चैप्टर है। और इससे और भी जो है अलग-अलग जो सिद्धांत दिए गए हैं, अलग-अलग मनोवैज्ञानिकों के द्वारा जो प्रयोग किया गया है, उसके बारे में जो है आने वाले वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे। ये वीडियो आपको जैसा भी लगा हो लाइक, डिसलाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइए। Thank you.